दोस्तों, इस चैनल पर आपको मिलेंगे वर्ड, Excel और Power Point से रिलेटेड वीडियोस, लेकिन अभी आपको इसे सब्सक्राइब करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। पहले हम देखते हैं वीडियो, अगर उसमें कुछ आपको अच्छा लगता है तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के और भी वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिल सकें। तो आज के इस टॉपिक में हम Excel के पांच सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले फंक्शंस को सीखने वाले हैं, फॉर्मूलाज को सीखने वाले हैं। उसमें से सबसे पहला है वी लुकअप। वी लुकअप कैसे यूज़ करते हैं, जैसे ये एक डेटा है, यहाँ पर यहाँ पर मुझे ब्रांच कोड और सेल्स हेड लेकर आने हैं। यहाँ से ये जो एक डेटा है छोटा सा, मतलब ब्रांच कोड और सेल्स हेड के नेम है हमारे पास, लेकिन एक दूसरी जगह रखे हुए हैं और इसको इस बड़ी टेबल में मुझे प्लॉट करना है। आपको सिंपल फॉर्मूला लगा देना है और फॉर्मूला कैसे लगाना है, is equal to V L double O K U P bracket start, और ब्रैकेट स्टार्ट में आपको देखना है कि कौन सी आपकी यूनिक जो फील्ड है वो। तो यहाँ पर हमारे पास ब्रांच का नेम है और यहाँ पर भी ब्रांच का नेम है, तो हमें ब्रांच नेम पर यहाँ पर क्लिक कर दिया हमने, तो बी थ्री आ गया। ये सेल का नेम आप मैनुअली भी लिख सकते थे। उसके बाद कोमा किया आपने और फिर आपको क्या करना है, यहाँ से ये रेंज सेलेक्ट कर लेनी है जहाँ से आपका ब्रांच नेम है, मतलब पहला कॉलम बेस कॉलम जो है आपका, और उसके आगे की दो कॉलम। यहाँ पर क्योंकि हमें दो कॉलम की वैल्यू लेनी है, अगर तीन या चार की लेनी होती तो हम और आगे तक सिलेक्ट करते। तो यहाँ पर जैसे सेकंड नंबर पर जो है हमारा ब्रांच कोड है, तो आपको कोमा करके क्या लिखना है, टू, ओके, और कोमा करके जीरो और एंटर कर देना है। ये क्यों किया हमने, मतलब हमें सेकंड नंबर के कॉलम की वैल्यू चाहिए। फर्स्ट नंबर ये था, सेकंड नंबर में ब्रांच कोड था, और ज़ीरो हम लिखते हैं क्योंकि हमें एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए। तो फॉर example मैं इसको अब कॉपी करके और नीचे तक पेस्ट कर दूं तो आप देखेंगे सारा ब्रांच कोड आ गया। अब आप देखिए इस, इसको अगर मैं यहाँ पर चेन्नई को डिलीट कर दूं तो आप देखिए यहाँ पर एन ए आ जाएगा, मतलब यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं मिली तो ये यहाँ पर फॉर्मूला नहीं लगेगा। ओके, तो इस तरह से आप वी लुकअप से क्विकली अपने डेटा को ला सकते हैं। अब एक दूसरा example ले लेते हैं हम, जैसे कि यहाँ पर हमें सेल्स हेड का नेम लेकर आना है, तो हम क्या करेंगे, is equal to V lookup. अब आप, अब आपके पास दो ऑप्शन है, आप ब्रांच के नेम से भी ला सकते हैं और ब्रांच कोड के नाम से, क्योंकि ये दोनों के यूनिक आईडी है और यूनिक यहाँ पर नेम भी है। तो अब फॉर example हम ब्रांच कोड ले लेते हैं, तो हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे ब्रांच कोड में जो भी एक सेल को आपको सिलेक्ट करना है वहाँ डेटा कुछ भी हो, तो यहाँ पर हमने सी थ्री ले लिया, कोमा, और फिर दे देना है आपको रेंज। तो यहाँ पर रेंज क्या हो जाएगी आपकी, ओ एंड पी कॉलम, और फिर कोमा टू कोमा जीरो और ब्रैकेट क्लोज।
तो आप देखिए ये नेम आ गया इस तरह से। अब इसको भी मैंने क्लोज कॉपी करके और एंटर कर दिया तो ये सारे नेम आ गए। ठीक है, एक तो ये तरीका हो गया वी लुकअप का। अब सेकंड example मैं आपको एक और बताता हूँ। यहाँ पर सेकंड example में क्या किया है, एक ये बड़ा डेटा है, फॉर example बहुत सारे एम्प्लॉयज़ की एक लिस्ट है आपके पास और एक ये छोटी सी लिस्ट है आपके पास जो एक सिलेक्टेड एम्प्लॉयज़ की लिस्ट है। अब ये सैलरी मैंने पहले से लिख रखी है, इसको डिलीट कर देता हूँ। तो अब अगर आपको एक टास्क दिया गया है कि आपको आपके मेन डेटा में से केवल इन पाँच दस एम्प्लॉयज़ हैं उनकी सैलरी यहाँ पर लेके आनी है, तो सबसे पहले तो आपको देखना है कि कौन सा कॉलम आपके पास यूनिक कॉलम है। तो यहाँ पर कौन सा यूनिक कॉलम होगा, एम्प्लॉय कोड, क्योंकि नाम तो एक के दो नाम एक जैसे हो सकते हैं बट एम्प्लॉय कोड नहीं होता है। तो एम्प्लॉय कोड के बेस पर आपको यहाँ पर फॉर्मूला लगाना होगा और फॉर्मूला होगा वैसा ही is equal to V L double O K U P V lookup bracket start और रेंज ले लेना है। सबसे पहले क्या, इसके जिसके बेस पर वी लुकअप लगाना है वो सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर एम फोर ले लिया हमने, कोमा और फिर रेंज दे दी। रेंज यहाँ पर कहाँ से शुरू होगी, एम्प्लॉय कोड से, ई कॉलम से, क्योंकि बेस कॉलम हमारा ये है। और इसको सिलेक्ट करके हमें ले जाना है कहाँ तक, जहाँ जो वैल्यू हमें लेके आनी है। तो यहाँ पर हमें सैलरी की वैल्यू लेके आनी है, तो हमें यहाँ से सिलेक्ट करके सैलरी तक के कॉलम तक सिलेक्ट कर लेना है और काउंट कर लेना है कि ये कौन सा कॉलम है, two three four number column है। कोमा करके फोर कर दिया, अगेन कोमा जीरो और ब्रैकेट क्लोज और एंटर, और फिर इसको कॉपी करके आप एंटर कर दोगे नीचे तक, तो ये बाकी के फॉर्मूला से बाकी के वैल्यूज़ भी आ जाएंगी। और इसको आपको किसी भी एक को अगर क्रॉस चेक करना चाहते हैं तो क्रॉस चेक कर सकते हैं। जैसे ये 296 में कॉपी करके यहाँ पर फाइंड करता हूँ तो 296 की सैलरी कितनी है, 95114, और आप देखेंगे यहाँ पर भी एग्जैक्टली 95114 है। इसके बाद नेक्स्ट जो फॉर्मूला है वो है sum if formula. Sum if formula का हम यूज़ करते हैं जहाँ पर हमें किसी बड़े डेटा से कोई समरी बनानी होती है। जैसे कि एक ये हमारे पास डेटा है और इसको हमें समराइज रूप में यहाँ पर रखना है कि ब्रांचेस का नेम रख दिया और उसका टोटल सेल, और फिर यहाँ पर ये एक कंडीशन के साथ हम फॉर्मूला लगाएंगे और ये हम दो कंडीशन के साथ, मतलब सम इफ और सम इफ्स को अलग-अलग तरीके से हम सीखेंगे। तो सम इफ को कैसे यूज़ करना है आपको, is equal to sum if you click कर लिखना है आपको, ब्रैकेट स्टार्ट करना है। फिर आप देखेंगे ये पूछता है रेंज, मतलब आपकी रेंज कौन सी है, क्राइटेरिया की रेंज क्या है। तो हमको फिर डेटा में जाना होगा और रेंज है हमारी ये ब्रांच के बेस पर हमें बनाना है, तो ब्रांच की जो रेंज है वो दे दी हमने।
कोमा किया, देन क्राइटेरिया। क्राइटेरिया के लिए आपको क्या करना है, फिर आपको आपके टेबल पर जाना है जिस टेबल में बना रहे हैं, और क्राइटेरिया है आपका ये ब्रांच के नेम पर आप बना रहे हो, तो यहाँ पर आपने क्लिक कर दिया और कोमा, और फिर देना है आपको सम रेंज। तो आपके मेन डेटा में जो आपको सम करना है, जैसे यहाँ पर हमें टोटल का टोटल करना है तो ये हमने पूरी टोटल वाला जो कॉलम है उसकी रेंज दे दी और फिर ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दिया। तो आप देखेंगे ये इस तरह से। अब इसको आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं नीचे, लेकिन एक बात का आपको ख्याल रखना है कि जब आप कॉपी पेस्ट करें तो आप देखोगे इसकी रेंज चेंज हो जाती है। तो कॉपी पेस्ट करने से पहले आपको इसकी रेंज को फिक्स कर देना है। फिक्स कैसे करेंगे आप, जो भी रेंज वाला फॉर्मूला है वहां पर जाके आपको एफ फोर क्लिक कर देना है एक बार, तो ये रेंज आपकी फिक्स हो जाएगी। तो जब आप इस फॉर्मूला को आगे भी पेस्ट करेंगे तो वो रेंज मूव नहीं होगी। तो इसको देखिए, ये मैंने किया तो अब ये नंबर परफेक्ट आ गया। ये हो गया फर्स्ट सम इफ का यूज। सेकंड है सम इफ्स, मतलब एक से ज़्यादा कंडीशन। जैसे यहाँ पर तो टोटल थी, लेकिन यहाँ पर क्या है, आपको जनवरी का सेल्स निकालना है और न्यू क्लाइंट का अलग निकालना है और एग्जिस्टिंग का अलग। आपके मेन डेटाबेस में भी ये बाइफर्केशन है यहाँ पर, मतलब चेन्नई जैसे ब्रांच है एक, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ इसको, और आप देखोगे कि वन मिनट, और आप देखोगे कि ये यहाँ पर इसका न्यू क्लाइंट का सेल्स है और फिर बाद में एग्जिस्टिंग क्लाइंट का भी सेल्स है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर आना है, फॉर्मूला जहाँ पर लगाना है, इज इक्वल टू लिखना है, सम इफ्स शुरू करना है और इस बार एस लेना है, S sum ifs bracket start और सम रेंज। अब सम रेंज तो हमारी जनवरी की सेल्स ही रहेगी, तो हम यहाँ पर गए डेटा में और जनवरी का पूरा रेंज हमने सिलेक्ट कर लिया और ब्रैकेट यहाँ पर कोमा लगा दिया। और फिर नेक्स्ट स्टेप क्या है आपका, क्राइटेरिया रेंज। तो क्राइटेरिया रेंज कहाँ पर है हमारा, ये जो पहला वाला कॉलम है ब्रांच का नेम, वही हमारा क्राइटेरिया रेंज है। कोमा कर दिया और फिर अब आपको जाना है आपके टेबल में और क्राइटेरिया दे देना है, ठीक है। कोमा करके आपको क्राइटेरिया कौन सा, ये जो आपका जिसके बेस पर आप सम फॉर्मूला का यूज कर रहे हो। इसके बाद अगेन आपको कोमा करना है और क्राइटेरिया रेंज टू देना है। अब क्राइटेरिया रेंज टू क्या है आपका, ये न्यू क्लाइंट है या फिर एग्जिस्टिंग क्लाइंट है। तो फिर से डेटा में जाना होगा और फिर आपको ये रेंज देना होगा जहां पर ये बाइफर्केशन लिखा है न्यू क्लाइंट और एग्जिस्टिंग। तो हमने ये रेंज दी ऊपर से लेके ई थ्री से लेकर ई फोर्टी थ्री और कोमा कर दिया। और फिर दे देना है आपको क्राइटेरिया। क्राइटेरिया आपको कहाँ मिलेगा, आपकी टेबल में ही। तो ये लिया, ओके, ये क्लिक किया हमने यहाँ पर तो सी टेन ऑटोमेटिक लिख कर आ गया।
और इसके साथ आपको ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर देना है। अब फिर उन्हीं चीज़ों का ध्यान रखना है आपको कि जो भी रेंज है उसको आपको फिक्स कर देना है सबसे पहले तो। तो यहाँ पर मैं एफ फोर करूँगा सारे जगह पर, यहाँ पर किया, यहाँ पर किया, ओके। अब देखिए समरी, अ, जो ये है आपकी रेंज बी इलेवन, इसको चेंज, इसको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये तो मूव होगी ना, इसको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। आगे इस रेंज को भी फिक्स कर देते हैं, इसको भी फिक्स कर देते हैं, और जो सी टेन है उसको भी फिक्स कर देते हैं क्योंकि ये भी मूव नहीं होगी आपकी, ये भी यही रहेगी, ओके। और एंटर कर दिया। इसके बाद आप इसको कॉपी कीजिए, नीचे पेस्ट कर दीजिए और फिर इनका टोटल कर दीजिए, तो ये नंबर एकदम परफेक्ट आएगा। फिर आप एग्जिस्टिंग पे लाने हैं तो आपको फिर से इतना बड़ा फॉर्मूला लिखने की ज़रूरत नहीं, आप इस फॉर्मूला को कॉपी करें, ठीक है, नेक्स्ट सेल में जाएं और यहाँ पर पेस्ट करें, तो आप देखिए ये नंबर्स बराबर आ रहा है, लेकिन जो रेंज है वो न्यू क्लाइंट की ही अभी तक सिलेक्ट है। तो आपको करना क्या है, इसको उठा के यहाँ से यहाँ रख देना है, तो ये ऑटोमेटिक रेंज आपकी चेंज हो जाएगी। और फिर इसको कॉपी करके आप नीचे पेस्ट करेंगे तो ये फॉर्मूला भी ऑटोमेटिक आ जाएगा और फिर इसका टोटल कर दीजिए। तो इस तरह से ये सम इफ और सम इफ्स दोनों फंक्शन का अलग-अलग यूज हमने यहाँ पर सीखा। अब इसके बाद जो मैं फंक्शन बताने वाला हूँ वो भी बड़े काम का है, वो है इफ फंक्शन। इफ फंक्शन हम कब यूज करते हैं, जब हमें किसी कंडीशन के बेस पर कोई फॉर्मूला लगाना होता है। तो यहाँ पर जैसे हमने एक दो कंडीशन ले रखी है। अच्छा, ये डिज़ाइन जो मैंने बनाया है ये भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में, अगर आप इसको सीखना चाहते हैं तो ये भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से मैं ये इफेक्ट डालता हूँ सेल्स में। तो सबसे पहले तो हम फॉर्मूला कंप्लीट कर लेते हैं। जैसे कि इंसेंटिव में फर्स्ट एग्जांपल में क्या ले रहा हूँ कि जिसका 35 लाख से ऊपर है उसको 2 लाख इंसेंटिव देना हो और जिसको 35 लाख से नीचे है उसको 1 लाख इंसेंटिव देना है। तो ये बड़ा सिंपल एक एग्जांपल लेके मैं क्विकली बता देता हूँ आपको। लिखना क्या है आपको, is equal to if bracket start और ये नंबर के बेस पर देना है, तो ये नंबर का रेंज ले लिया हमने, ओके, ग्रेटर देन 35 लाख लिख दिया, कोमा अगर है तो कितना देना है हमको, 2 लाख देना है, तो यहां पर इस तरह से लिख दिया और 2 लाख और कोमा 0, मतलब अगर, सॉरी नॉट 0, अगर ये नहीं है 35 से ऊपर नहीं है तो ऑब्वियसली 35 से नीचे होगा, तो उसको कितना देना है आपको, 1 लाख, ठीक है। तो ये हमने डाल दिया और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दिया। तो आप देखोगे, और इसको मैं कॉपी करके पहले तो पेस्ट कर देता हूँ, तो आप देखोगे यहाँ पर सब जगह 2 लाख आ रहा है और एक ये नंबर जो है ये 40 लाख से ऊपर, 35 से ऊपर है, तो यहाँ पर 2 लाख आ रहा है। इसी तरह से और रेंज में भी फॉर्मूला एकदम परफेक्ट अप्लाई हो चुका है, ठीक है। तो ये तो हुआ एक एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, यहाँ पर 3 कंडीशन ले ली हमने, मतलब 35 से ऊपर है तो फाइव परसेंट, ट्वेंटी फाइव से ऊपर है मतलब ट्वेंटी फाइव से थर्टी फाइव के बीच में है तो दो परसेंट, और बिलो ट्वेंटी फाइव है तो ज़ीरो ही दे देना है। अब यहाँ पर आपको इफ़ को दो बार यूज़ करना होगा, वो कैसे? इज इक्वल टू इफ़ लिखा हमने, ब्रैकेट स्टार्ट किया और डेटा रेंज तो वही देना है आपको, आई थ्री यहाँ से स्टार्ट किया हमने, is greater than thirty five, okay thirty five lakh, तो क्या करना है आपको, वैल्यू इफ ट्रू, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लिख देना है, अगेन ये सेल पर क्लिक करना है क्योंकि इस सेल का आपको फाइव परसेंट चाहिए, तो अगेन ये सेल का रेंज लिया I three into five percent, ठीक है। और इसके बाद क्या करना है आपको, ब्रैकेट अगेन स्टार्ट कर देना है, ओके सॉरी कोमा के बाद इफ और ब्रैकेट अगेन स्टार्ट कर देना है आपको। और फिर क्या लिखना है आपको, सेकंड कंडीशन अगेन फिर वही I three is greater than twenty five lakh, okay, तो क्या करना है आपको, अगेन कोमा और फिर उसी सेल का रेंज देना है आई थ्री इंटू कितना, टू परसेंट देना है ना, तो टू परसेंट, ओके, और कोमा अगर ये नहीं है तो फिर तो थर्ड कंडीशन हमको जीरो ही दे देना है और ब्रैकेट क्लोज करके, लेकिन अभी कितने ब्रैकेट क्लोज करना है आपको, दो आपने स्टार्ट किए तो आपको दो ब्रैकेट क्लोज करने होंगे, ओके, और आपने एंटर कर देना है। तो अभी देखिए ये कॉपी किया आपने और नीचे तक मैं जाके इसको पेस्ट कर दूंगा। तो आप देखो पहले वाले को तो ज़ीरो ही मिला, क्यों? क्योंकि उसका ट्वेंटी फाइव लाख से भी नीचे वैल्यू है ना, ये ट्वेंटी फोर लाख। सेकंड है थर्टी वन लाख, थर्टी वन लाख मतलब ट्वेंटी फाइव से थर्टी फाइव के बीच में है, तो उसको कितना मिला यहाँ पर, टू परसेंट मिलना चाहिए आइडली। इसको चेक कर लेते हैं तो इसका कितना परसेंट आ रहा है, इंटू टू परसेंट आ रहा है, परफेक्ट, ये टू परसेंट आ रहा है एग्जैक्टली। तो इस तरह से आपको ये दो फंक्शन एक साथ आप कर सकते हो। अगर आपको एक से ज़्यादा कंडीशन यूज़ करनी है तो इफ़ को आप दो या दो से ज़्यादा बार यूज़ कर सकते हो। ये हो गया। अच्छा, ये फाइल भी मैं इसमें अटैच कर दूंगा, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस फाइल में ये सारे फॉर्मूलाज लगे हुए मिलेंगे, इनको आप प्रैक्टिस करके भी सीख सकते हैं। इसके बाद एक और काम की चीज़ होती है Excel में, ये होती है कॉन्कैटिनेट। दो या दो से ज़्यादा टेक्स्ट को हम कैसे जोड़ सकते हैं, उसके लिए हम इस फंक्शन का यूज़ करते हैं। और इसमें दो चीज़ें हैं, देखिए इज इक्वल टू आपको क्या लिखना है, सीधा लिखना है सी ओ एन सी ए और ये पूरा आ गया T A T E N A T concatenate, bracket start किया और पहला टेक्स्ट जैसे यहाँ पर लिया मैंने अजय, ओके, और कोमा, और फिर दूसरा टेक्स्ट लिया ये, और फिर ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर देना है। तो ये यहाँ पर इस तरह से चिपक के आ गया। अब इसका मैं एक और शॉर्टकट बता देता हूँ, वो इस फंक्शन से भी ज़्यादा अच्छा है। इसमें करना क्या है आपको, अगर दो टेक्स्ट को कभी भी ऐड करना है तो क्या करो आप, इज इक्वल टू सीधा यहाँ पर जाओ, पहला आप सिलेक्ट करो जो आपको ऐड करना है और फिर एंड प्रेस करो आप, ओके, और एंड के बाद इन्वर्टेड कोमाज, अगेन स्पेस दो, इन्वर्टेड कोमाज दो, अगेन एंड ले लो एक बार, और फिर से सेकंड नंबर का जो टेक्स्ट आपको ऐड करना है उस पर क्लिक कर दो और एंटर कर दो। ये देखिए ये भी वही काम करेगा, ओके। और इसमें आपके पास और भी काफ़ी सारी चॉइस है, आपको कितना स्पेस देना है यहाँ पर वो भी आप आपके ऊपर है, या कोई और आपको यहाँ पर लिखना है, ऑब्लिक लगाना है अगर, तो ये भी आप कर सकते हो। तो ये फंक्शन भी आपको काम आएगा जब आप Excel में बड़े डेटा पर काम करेंगे। इफ एरर फंक्शन भी ज़रूर आना चाहिए। ये कब काम आएगा वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए मैं एक काम करता हूँ, कोई example ले लेता हूँ अपने पहले वाला वी लुकअप का, ओके। तो फॉर example यहाँ पर मैंने एक ऐसी ब्रांच का नेम लिख दिया जो कि आपके डेटाबेस में है ही नहीं। जैसे यहाँ पर लिख दिया मैं दिल्ली, ओके। तो जैसे ही आपने देखिए दिल्ली मैंने यहाँ पर लिखा, तो यहाँ पर वी लुकअप क्या लगा हुआ है, इस रेंज से आपको यहाँ पर ब्रांच के नेम पर ब्रांच कोड आ रहा है, उसका सेल्स हेड का नाम आ रहा है। लेकिन क्योंकि दिल्ली आपके डेटाबेस में है ही नहीं, तो यहाँ पर क्या आ गया, ये एरर आ गया। तो अब एरर का ये एन ए आता है, ये अच्छा नहीं लगता है जब आप डेटा कोई भी बनाते हैं। तो इसको कैसे आप हाइड कर सकते हैं, इस एरर को कैसे हाइड कर सकते हैं, आपको क्या करना है, फॉर्मूला वैसे ही रहने देना है वी लुकअप का, इज इक्वल टू के बाद आपको क्या कर देना है, इफ एरर लिख देना है, ओके। इफ एरर लिख के आपको ब्रैकेट स्टार्ट कर देना है, ठीक है। वी लुकअप का फॉर्मूला जैसा है वैसा लगे रहने देना है, और फिर लास्ट में जाके कोमा करके आपको क्या कर देना है, जो भी आप चाहते हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ पर लिखना चाहते हैं नॉट एप्लीकेबल, तो आप इन्वर्टेड कॉमाज में लिख दीजिए एन ए या फिर नॉट एप्लीकेबल, जो भी आप टेक्स्ट लिखना चाहते हैं, और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दीजिए। और फिर जैसे ये मैंने यहाँ पर भी अगर यही चीज़ फॉर्मूला इस्तेमाल कर दिया तो ये चीज़ यहाँ पर भी एप्लीकेबल हो जाएगी। तो आप देखिए ये एन ए आ गया, और इसकी जगह पे आप कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं, जैसे लिख दें हम नॉट एप्लीकेबल, या फिर हमारी चॉइस का कोई भी हम डेटा यहाँ पर लिख सकते हैं।
या फिर आप सिंपल क्या करें, कुछ ना करें, ये सब कुछ ना लिखें, यहाँ पर केवल ज़ीरो लिख दें, ठीक है। तो ये एन ए एरर नहीं आएगा, इस तरह से यहाँ पर ज़ीरो आपको दिखेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका इफ एरर फंक्शन का यूज़। इसके बाद एक और भी चीज़ है जो मैं आपको एज अ बोनस बताना चाहता हूँ। हर मेरे वीडियो में कुछ ऐसा मिलेगा आपको जो, जो चार पांच फंक्शन है उसके अलावा क्या मैंने बताया, वो अच्छी चीज़ है एक। तो कभी-कभी हम जब डेटा डाउनलोड करते हैं तो डाउनलोड करके जो अमाउंट आता है वो टेक्स्ट में आ जाता है या इस तरह के कोई एक फील्ड में आ जाता है। आप देखोगे ये आपका इस, और इस पर कोई फार्मूला यूज़ करोगे ना आप तो फार्मूला यूज़ नहीं होगा। जैसे मैं अभी सम मैंने ट्राई किया है, लेकिन मैं देखता हूँ अगर सम होता है इसका, ओके, ये देखिए ये इसका सम नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ये टेक्स्ट है, ये वैल्यू है ही नहीं। तो आपको करना क्या है इस तरह के टेक्स्ट को, दो, दो तरीके होते हैं। या तो आप इस पर है ना एफ टू प्रेस करें और ऐसे ऐसे करते जाएं, बट ये अगर हज़ार लाइन है, दो हज़ार लाइन है तो कब तक करोगे आप? तो आप ये मत करो। दूसरा क्या करो आप, इज इक्वल टू वैल्यू लिखो यहाँ पे, ओके, सिंपल आपको लिखना है V A L U value, bracket start करना है और इसको सिलेक्ट कर लेना है डेटा को आपको, और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर देना है और फिर इसी को आपको पेस्ट कर देना है। तो ये देखिए अब ये आपका वैल्यू बन गया। अब इसको आप फॉर्मूला लगेगा, इसमें मल्टीप्लाई होगा, जो भी आपको एक वैल्यू के साथ आप यूज़ कर सकते हो वो यहाँ पर आपको मिलेगा।
अच्छा, इसके बाद एक और मैंने बात बताई थी कि ये इफ़ेक्ट कैसे डालते हैं, ये भी मैं बताऊंगा आपको वीडियो के एंड में। तो करना क्या है आपको, जहां पर भी आपको इफ़ेक्ट देना है वो रेंज सेलेक्ट कर लेनी है, कंट्रोल वन आपको प्रेस करना है। कंट्रोल वन जैसे ही आप प्रेस करोगे तो आपका फॉर्मेट सेल का ऑप्शन आ जाएगा और इसमें जाना है आपको फिल में, और फिल में जाके आपको यहाँ पर फिल इफेक्ट एक ऑप्शन मिलेगा। फिल इफेक्ट में जाएंगे तो इस तरह के बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिलेंगे, आप खुद करके देखें। ये डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल आप यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके से। यहाँ पर आपको कलर सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी चॉइस का कलर हो, और यहाँ पर आपको उसका स्टाइल सिलेक्ट कर लेना है शेडिंग स्टाइल से, और यहाँ से कलर्स, और बस आप ओके कर देंगे तो आपकी चॉइस का स्टाइल यहाँ पर इफेक्ट यहाँ पर आ जाएगा। तो आई होप कि ये सारे फंक्शंस, सारे फॉर्मूलाज आपको अच्छे लगे होंगे। अब अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो आप उसको जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, तो कि इस तरह के आपको बाकी के वीडियोस भी टाइम टाइम पर मिलते रहें।